और शिमला में इस अवैद निर्मार पर कुछ सवाल हम पूछ रहे हैं और उन सवालों के जवाब प्रिशासन और सरकार को जरूर दे रहे होंगे कि बिना नक्षा कैसे फ्लोर का निर्मार कर लिया गया, एक्स्ट्रा फ्लोर कैसे बना लिये गए सवाल ये भी कि इस्ठाणिय प्रिशासन ने निर्मार क्यों नहीं रोका? ये भी सवाल उच्णाई, सवाल ये भी कि क्या इस्थानिय प्रिशासन पर किसी तरह का कोई दबाव था? कि एक फ्लोर के अनुमती होने के बाद तीन फ्लोर बना लिये गए दूसरे अवे निर्मार पर एक्शन लेकिन मस्जिद पर चुपी क्यों साधी जा रही है ये सवाल वहां के लोकल लोग भी पूछ रहे हैं बलकी स्थानिय पुलिस अफसरो ने क्या इस पूरे मामले में अन्देखी की है जिस वज़े से एक तल के परमीशन होने के बाद तीन तल बना लिये गए अवे निर्मार की फंडिंग का सोर्स क्या है कहां से पैसे आए हैं कि तीन फ्लोर की मस्जिद खड़ी कर ली गई और प्रिशासन के अन्देखी होती रही ये तमाम सवाल हैं जिप प्रिशासन से पूछे जा रहे हैं बिकलिस पूरे मामले को लेकर आप देख रहे हैं कैसे बवाल काफी जादा बढ़ रहा है कोमल पहाड पर हमेशे शांती होती थी लेकिन अब लोग दाहाड रहे हैं और लगातार मांग कर रहे हैं कि कारवाई होनी चाहिए हिंदू संगठनों की तरफ से अल्टीमेटम दिया गया है मुख्यमंत्री को सरकार को आज दिन भर में क्या होने वाला है वहाँ पर बिल्कुल देखे पहाडों की बात करें तो हमेशा यहां पर शांती देखी जाती थी लेकिन अवैद निर्मान को ले करके हिंदों की दाहार अब सुरी जा रही है जिस तरह सम तस्वीरे दिखा रहे है कि पहले शिमला के संजॉली बेरे के अवैद मस्जिद के निर्मान को ले कर करें किस तरह से हिंदू संगठान ने दो दिनका अल्टी मेटम दे दिया है क्योंकि जस तरह के तस्वीरे हमने दिखाई कि पहले एक फ्लॉर बनाया जाता है और उसके बाद वैक वा gewoon पे चार फ्लॉर बना दिया जाता है साथी साथ इसे ले कर के देखें अब क। किसुम्टी चुकि अब संजॉली में ये मामला सामने आया था लेकिन इसके बाद अब देखिए पूरी हिमाचर प्रदेश की बात करें तो अलग-अलग शेहरों से अवैद मर्जिद का जो मामला है वो सामने आ रहा है अब ये आग जो है वो कुसुम्टी में भी सुलग रही है और संजॉली की बात करें जहां पर इस वक्त मैं मौझूद हूँ इससे ले करके देखिए अल्टिमेटम दे दिया गया है यानि कल शनिवार को इस पूरे मामे को ले करके सुनवाई है अगर इनका कहना है हिंदू संगठनों का कि अगर ढाया नहीं जाएगा जो चार इम अंदर इन्होंने का काम शुरू कर दिया और किसी को पता नहीं लगने दिया अंदर ये अंदर कंस्ट्रक्शन करके चार मंजला इमारत और बढ़ा दी जाती है यानि पूरी तरह से पाच मंजला इमारत जो है वो खड़ी कर दी जाती है आस पास लोगों को काफी दिक्कत ह पहुंचते हैं और उस दौरान देकि उन्हें गंदे-गंदे कॉमेंस भी पास करते हैं तो भाइलाओं में भी से लिकार आपकी जानकारी इसको फंडिंग किसने की है इसके अलावा अगे क्या कुछ कदम प्रिशासन की तरफ से उठाने के लिए चेतावी दी गई है क्या कु खाएंगे मिलकुल देखिए इस थाने लोगों से जब हमने बात की क्योंकि आसपडूस के लोग है जो अगर हम मश्यद का कंस्रुक्शन हमने जिस तरह से दिखाया कि एक मश्यद है लेकिन आसपडूस हिंदू बहुलेला का है हिंदू रहते हैं उनके पडूस में लेकिन उनसे हमने बागी किया कर फंडिंग कहां से आई और जस तरह से जब चार मंजला इमारत बनाई जारी थी तो क्या उन्होंने शिकायत की थी तो प्रसाशन को जब वो शिकायत करने चाहते हैं तो प्रसाशन की तरफ से कोई सुनवाई नहीं होती है ये लोकल्स का कहना है इस वीच इस्थानिय लोगों का जब रोज बढ़ा सड़कों परिकटे हुए तो उनका कहना क्या था मांग क्या थी सुनेगा। यहां पर भी आरोप यही है कि यहां पर भी इलीगल तरीके से बिल्डिंग का निर्मान किया जा रहा है जहां पर शिरार्ती जो लोग है वो यहां पर अन्रेस्ट कर रहे हैं। दिन काफी जो शिरार्ती लोग है वो यहां पर आते हैं जिसकी वज़ा से बाजार और जो लोकल यहां के रिजिजेंट्स हैं। दिक्कत और परिशानियां हो रही है। फिलाल इस मामले को लेकर कल जब परदर्शन किया गया उसके बाद एक ग्यापन है वो SDM कुसुम्टी को दिया गया है जांच के लिए कि यह बिल्डिंग क्या है इलीगल तरीके से बन रही है या फिर इसके क्या कागजात है तमाम चीजों को लेकर है जो कागज की जांच परताल है वो की जारी है। कुछ लोकल रेजिदेंट्स इस वोकत हमारे तो नहीं से बात कर लेते हैं यह मामला क्या है और यहां पर क्यों कल परदर्शन किया गया यह एक विबाद ग्रस प्रॉपर्टी थी वक बोर्ड ने जो है मुम्ताज वेगम के नाम से यह लीश पर दी थी अब यह पता नहीं क कि इसक में मालिक ना हक वक बोर्ड का है कि हमाचल सरकार का जिस ता से संजोली वाली मस्जिद का भी आ रहा है कि हमाचल कबजा जो आप वक बोर्ड का है और मालिक हमाचल सरकार है उसके बाद यहां पर अबैद रूप से बाहरी लोगों की गती विदियां जो शुरू हो ग कि जहां पे कोई मुस्लिम परिवार है ही नहीं वहां पे मस्जिद की जुरूरत क्यों सबसे बड़ा प्रशन तो यह ही उता है क्योंकि वकबोर्ड एक्ट भी यह कहता है कि जहां पे लोकल अगर 40 से अधिक परिवार रहते हैं वहां पे मस्जिद बनाई जा सकते हैं तो यहां पर एक भी लोकल मुस्लिम परिवार यहां पर नहीं है फिर मस्जिद की अवस्कता यहां पर क्यों और साहरंपुर के आने वाले चंद लोगों के बाद ही यहां पर मस्जिद की जो अवस्कता ही क्यों पड़ी जबकि यहां से डेड़ किलोमेटर दूर छोड़ा शि डर का महौल इस तंक से है कि यूपी में जिस तरह से क्राइम आई दिन हो रहे हैं और लब जिहाद की घटना हो रही है जैसा कि मंतरी जी ने हमारे जो कसुम्टी विदानसवा के बिधाई कमेर समाननी मंतरी उन्होंने विदान्तवा के पटल पे कहा कि लब जिहाद की गटनाई हिमाचल में भी हो रही है ये एक सचाई है यहाँ पर जब नमाज की जाती है कहां से लोग आते हैं क्या यहाँ पर डर का महौल बना हुआ है बिलकुल बना हुआ है सर जी दो एक से तीन के बीच में इनके आने का समय है उस वकत इनका जो चलने का तरीका है जो बात करने का तरीका जो कमेंट पास करने का तरीका वो असेहनिया है इसलिए गुसा आता कि हम प्रशासन से यही मांग करते कि इनको कम से कम यहां से आने से रोख दिया जाई यह एक अवैद धंचा कोई इसी तरह का कोई धर्मिक सान नहीं है यह देगे सवाल बढ़ा है कि हिमाचल में कितने अवैद मस्जित है और इसी मस्जित विबात को लेकर हमारे संबादता ने हिमाचल सरकार में मंत्री विक्रम अदित्य सिंग से बात की है वो बात चीत आपको सिन्मा दे है ने इशू कुछ नहीं है इशू केवल एक मस्जित का है जो यहां पर बना है और अलेज किया जा रहा है कि वो अवैद रूप से बना है उसका जो मसला है वो जो हमारा म्यूनसिपल कमिशनर है उनके आधीन कोट में चला हुआ है तो हमने बिलकुल पूरी मजबूती से सरकार ने कहा है सरकार का पक्ष हमने विधान सबा में रखा है और हमने कहा है कि लॉइन ओर्डर को मंटेन करना हमारा दायत्व है हमारी जिम्मवारी है और उसके साथ साथ अगर कोई भी स्ट्रक्चर अवैद पाया जाता है तो उस पे नियम के अनुसार कारवाई होगी ये हमने पूरी मजबूती से कहा है तो उस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे हम नहीं चाहते कि कोई भी प्रदेश में महौल खराब हो कोई भी सामप्रदाएग